गुद मानिंग सरीताज रूफटॉप किचिन कार्डन में आपका बहुत बहुत वेलकम करती हूँ और आज एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक पर बात करने वाले हैं हम लोग बहुत सारे लोग मुझे सवाल पूछते हैं कमें उस चीज के बारे में कि धूप पूरी नहीं आत करी लीव का मिठा नीम जो होता है उसका पेड़ हम लोग लगा सकते हैं अगर आपके यहां पर तीन घंटे तक की धूप आती है तो बड़ा अच्छा कुछपुदार से पत्ते होते हैं तो इसको आप अपने सबसे पहले तो मैं यही बता दूँ कि इसको आप ग्रो कर सकते हैं दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो मैं ऐसी सब्जियों की बात करूंगी जो जड़वाली सब्जियां होती हैं जड़के रूप में जो हमें प्राप्त होती है वो भी हम लोग 3 घंटे तक की धूप में आराम से लगा सकते हैं, जैसे आलू है, आलू के बारे में मैं आपको बताओं, वैसे तो सब लोग बोलते हैं कि पूरे संद में ही लगाना चाहिए, अच्छी है तो सबजियां आपको है ना, फुल संद में ही मिलेंगी, पर मैं आप आपको बतारी हूं कि आप एक है ना, रीजनेबल वेजिटेबल भी ग्रो कर सकते हैं, अगर आपके पास 3 घंटे तक की 2-3 घंटे की धूप आती है तो, बस ध्यान ये रखें कि आपको पानी फिर उनमें कम डालना है, बिल्कुल नमी बना के रखनी है, गीले नहीं रखने बिल्कुल उनको, तो कम पानी अगर डालेंगे और अच्छी रिच सोईल बनाएंगे, तो आपके ये ना, सबजी या अच्छी लिंक लेंगी, दूसरे नमबर पर आलू के बाद, अर्भी को भी हम लोग है ना, शेड में पार्शल शेड में ग्रो कर सकते हैं, बलकि बहुत अच्छी उकती है पार्शल शेड में, आपको ये सारी जडवाली जो सबजिया ना, इनको बहुत उपर से दूप नहीं चाहिए होती, अच्छी अगर आप मिट्टी तयार करें, तो सब बड़े आराम से 2-3 गंटे की दूप में हो जाते हैं, मूली, देखो आप मू बहुत ऐसे से घर में, कोई दिकतानी और छोती मूली होती है और रड़ और वाॉइट वो तो भूत ही बढ़िया होती हैं जड़ा होती है अर बलगि 35 ज्यादा टेμपडेच Georg होता है, तो मूली सिर्फ पत्ते घर में होती है, अप मूली नहीं बन्हीं तो अच्छी से भ्र ही नी दालती हूं जालती हूं पूरे 3 महीने में दालती हूं जिसके इलावे यह लाव बीड रूट बहुत अच्छे से ग्रो Ukrainas बड़ी सब्चित अबियों के भीड़ी नियुट में वाप सब्सक्राधी युट भीड cuma लगा है सो बहुत तो बीट रूट को भी अगर दूप है आपके यहां तो लगा सकते हैं आराम से मिट्टी बस इनके लिए अच्छी रिच तयार कीजेगा और अगर धूप में आपने पूरी में लगाई है तो नो डाउट आपको जो उसका फल है वो थोड़ा सा अच्छा मजबूत या बड़ा मिलेगा क्योंकि धूप से ही बढ़ते हैं फल और अगर थोड़ी कम धूप मे नहीं आप लगाते हैं तो जीजनेबल ही इन फोड़ा से थोड़ा सा छोटा हो जाता है तो यह तो अंतर पर जाता है पर फिर यह आप ग्रों कर सकते हैं हैं आप अगरो के वह उती अ बार-बार में आपसे यही कह रही हूँ कि आना ज्यादा धूप है अगर पूरी धूप है तो तो बहुत ही बड़ी बात है अच्छे से जमेगा फल भी आपका पर अगर कम धूप आती है तो भी इन चीजों को आप लगा सकते हैं रिजल्ट्स मिलते हैं उसके लाबा कैप सिक कम शिम्ला मिर्च को आप बिलकुल पाशल शेड में ग्रो कर सकते हैं बड़े अच्छे से ग्रो होती है यह क्योंकि ठंड के जगों के ही पौधे हैं जादा जाकर हम बोलें तो सर्दी में ही उगने वाली फसले हैं तो आना बहुत दूप नहीं भी होती है आपके तो आराम हैं यह से बड़े कर सकते हैं या फिर टमाटर है यालो कहलर का होता है उसको रेड होने कही प्रॉबलम ही नहीं होती है तो इसको भी ऑप ग्रो कर 만들 कर सकते हैं यह लग है कि यह ने राम से डहें दें लिग dua आप रिती हैं फिल में कि आपकर अपने की तो सिर्फ नमी बना Hak अपनी ऐसी सबजियों में जिन में ज्यादा दूप नहीं आती और आना दूसरा मिटी बहुत अच्छे से तयार करें रिज जिससे उनको ग्रोथ लेने में दिकत ना हो सिंग्री की जो फली है यह प्राइब कालर जो भी पर्पल वेज़ इनको इनको तो यह भी अच्छी बढ़ जाती हैं आपको बहुत जादा धूप नहीं आता है अब आते हैं हम लोग पत्तेदार सब्जियों पर पत्तेदार सब्जियों में आप यह देखो पालक दो तीन घंटे की धूप में अच्छे से ग्रो हो जाता है आपका ये फाइदा पत्तेदार सबजियों में तो हम लेई सकते हैं अगर ज़्यादा धूप नहीं आती तो आराम से ग्रो हो जाती है बिल्कुल दो-तिन घंटे की धूप मिल जाए इनको तो क्योंकि फल तो प्रोड्यूस नहीं करना होता है इनको सिंपल सी बात है पत्ता ही पत्ता होता है इनमें खाने के लिए तो ये आराम से ग्रो कर सकती है तो ये भी आप आशल शेट में लगा सकते हैं पानी कम रखें अच्छी जिच मिट्टी तयार करें और जब भी पालक तोड़ें उसके बाद थोड़ी सी फिर से खाथ मिला दें उसमें तो ये पालक बहुत अच्छे से आपके ग्रो हो जाता है और बड़ी फाइदेबन सबजी है सर्दियों की तो ये ग्रो करना तो बहुत ही इच्छा रहेगा आपके लिए अगर धूप नहीं आती है आपके यहां पे उसके अलावा मिंट पोदीना जो होता है वो भी आराम से शेड में ग्रो कर जाता है अभी देखो ये बिल्कुल खराब हो गया था बारिशों में और फिर से फूटने लगाए ये इधर मेरे भी इस पॉट में बिल्कुल छायासी रहती है सर्दियों में और गर्मियों में भी इतै शेड में ग्रो कर जाते हैं गर्मियों में तो बहुत इचक keeps coming paid and have something toBE के धन्या को पिआना पाशर्शेड में आराम से ग्रो कर सकते हैं एक दो घंटे की धूप अगर पत्तेदार सबजियों को मिल जाती है न तो बहुत थिये उनके अनके ग्रोथ के लिए तो धन्या पाशर्शेड में लगा के और फाइदा ले सकते हैं अपने किचिन गंटे की धूप आती है, तो आराम से लगा सकते हैं तो कोई टेंशन की बात नहीं है बहुत सारी वेज天चवल्स होती हैं सरदियों में जो आप लगा सकते हैं इसके अलावा भी दिखों मीठी तूलसी बेजिल जिसको हम लोग बोलते हैं दिल, जो हर्ब्स जो होती हैं, जो सारी जितनी भी हैं, वो भी हम लोग है ना पाशल शेड में ग्रो कर सकते हैं, अच्छी सी खुछबू बनती है इन में, एक दो घंटे की धूप लग जाती है, उसी में, मैंने आपको बोला ना, पत्तेदार सबजियां, और जो जड़ों की वाली सबजियां होती हैं, जड़ों के रूप में जो बनती हैं, वो आराम से हम लोग पाशल शेड में ग्रो कर सकते हैं, तो जिनका फल बहुत बड़ा बनना नहीं होता ना, फल बनने के लिए धूप चाहिए होती है, बोकली जैसे ठंडे प्रदेशों की वेजिटेबल है हमारी वेजिटेबल नहीं हैं, तो इसको भी हम लोग पाशल शेड में ग्रो कर सकते हैं, और आजकल ग्रीन कलर परपल कलर की सब में गोबियां आती हैं, वो भी हम लोग पाशल शेड में ग्रो कर सकते हैं, तो ये असान है, क्योंकि है ना, ग्रीन और परपल कलर की गोबिय तो देखो आप कितनी सारी वेजिटेबल है 15 से भी जादा वेजिटेबल हो गई जिनको हम लोग शेड या पार्शल शेड में ग्रो कर सकते हैं कम धूप आती है तो भी कोई समस्या नहीं है आपकी गार्णिंग चलती रह सकती है उसमें भी बिल्कुल ही बिल्कुल धूप नह नाक है मैं बार-बार बोल रही हूं कि ये दो शर्ट तो पूरी करने ही पड़ेंगी आपको अगर आप शेड में पार्शल शेड में ग्रो करते हैं वेजिटेबल्स तो इन सब्जियों को लगाईए सर्दियों में खूब आराम से अपने परिवार के लिए वेजिटेबल् अगर नहीं आरी है दूप तो उसी तरह से लगाएं इस हल्दी वगरा को तो ग्रोई है ना बीच में गन्ने के बीच में ग्रो कर देते हैं लोग या बड़े पेड़ों के नीचे लगा देते हैं कुछ तो ये बहुत अच्छा से लगती हैं सब्जियां जो होती हैं रूट करती हूं आपको वीडियो पसंद आएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर वीडियो पसंद आते हो तो धन्यवार